प्यारे दोस्तो, इस्पोकन क्लास लेकर मैं फिर से आपके समख चूपस्तित हूँ, अपने बच्चों को सिखाएं, खुद सिखाएं, अपने परिवार में इस्पोकन इंगलिज के साथ माहल, मोडर्न बनाएं आपको मैने पहले ही बतलाया था, कि I will provide you a lot of phrases, many phrases and sentences which can help you to speak English at your home, with your family members, either with your children or anybody, so please, have a look. 50 phrases I have already provided you, now 20 more phrases are presented before you by me, so come on, have a practice. खाइब बच्चे को ढंटेंगे, ऐ देर तक नहीं जगना है, भुलेंगे देर राब तक नहीं जगना है, बोलेंगे डॉन्ट की प्लेट आवर्स गाइस डॉन्ट की प्लेट आवर्स बेबी डॉन्ट की प्लेट आवर्स बवाइस कुछ नाम है तो नाम कुछ डॉन्ट की प्लेट आवर्स मौनो नाम लेके बोल सकते हैं, देर तक नहीं जगना है, तो don't keep late hours, यह उसका English one, तुरंट सोजा, तुरंट सोजा, go to bed at once, जराभी देर नहीं, no late, don't waste time, don't waste time, no late, कूर्सी को बोल रहें दूसरे जगर लगाने के लिए, अपने बच्चे को बोल रहें, घर के नौकर को बोल रहें, किसी को भी बोल रहें कि यहां से हटाकर कूर्सी को दूसरे जगर ले जाना है, तो place the chair to the hall, place the chair to the dining hall, place the chair तुदा अधर रूम कहीं पर भी आप उसको चेयर को हटाने के लिए बोल रहे हैं तो वैसा बोलेंगे आपका सरदर्द कर रहा है आई आप एड़ेक बोलेंगे बच्चा ममा आई आप एड़ेक बहुत जूरदार दर्द हो रहा है बयानक दर्द हो रहा है तुम आपर शीवर डाल देंगे आई आप एड़ेक मुझे जबर्दस्ट सरदर्द है आई है शीवा है दांत में दर्द है आई है टू थेट बच्चा बोल रहा है अंकल आई है टू थेट सर मान दी जो टूछन पढ़ाने आये हुए है तो बच्चा तो बहाना वहां भी मार सकता सर प्लीज सर लिव में टूदे आई हाव टूथ टूथ एक आई हाव टूथ एक पैन वाने डेले पैन वाने डालना टूथ एक अच्छा नहीं लग रहा है सर आई आम नौट फिलिंग I am not feeling better today, Sir I am not feeling better today मुझे ठंड लग रही रही है I am suffering from cold मुझे ठंड लग रही है, I am suffering from cold, इसका दो में नहीं हो सकता, मुझे सर्दी लग गई है, I am suffering from cold, ठंड लग गई है, और सर्दी फिल हो रहा है, तो I am suffering from cold, जबरदास सर्दी है, ठंडा पानी मत पियो, don't take cold water, don't take cold water, टेक के जगे में ध्रिंक भी चलेगा, don't drink cold water, धूप में मत निकलो, don't go out in sunshine, out यहाँ डाल सकते हैं, don't go out in sunshine, कोई गुजर जाता है, मर जाता है, he passed away, he passed away information दिये mom, Mr. Sen, passed away, dad, Mr. Singh, passed away, गुजर गये, भगवान उनकी आत्मा को सांती दे, तुरंत आप reaction देते हैं, भगवान उनकी आत्मा को सांती दे, तो may God rip his soul, rip, short में लिखे, rest in peace, तो भगवान उनकी आत्मा को सांती दे, may God rip his soul, nut cut मत बनो, don't be nutty, मुर्क मत बनो, don't be silly, मुर्क मत बनो, don't be silly, don't eat too much chocolate, बहुत ज्यादा चॉकलेट मत खाओ, पागल मत बनो, don't be silly, letter को mailbox में डाल दो, घर के बाहर में mailbox लगा रहता है, तो आप बच्चे को बोल सकते हैं, post this letter into the mailbox, post this letter into the mailbox, फल खरित के लाएं आप, बच्चे को बोल रहे हैं अपने गर में, क्या बोल रहे हैं, फल को बढ़ यहां से धोने बोल रहे हैं, wash these fruits properly, vegetables को धौमे बोल रहे हैं, wash these vegetables properly, अच्छे तरह से दो, आप पर candle जलाए हुए हैं, तो candle जलाए हैं, बीजली फिर से आ गई, तो बच्चे को बोलेंगे कि मौमवत्ती को बुझा दो, तो blow off the candle, blow off the candle, बच्चा आपके घर में आए, अपने दोस्त को बुलाना चाहता है, तो उसको बोलिए, call your friend on Sunday, रभीवार को बुला, call your friend, call your friend on Sunday, next बोल दीजे, अगले संडे, मंडे जब बुलाना आए, महां दीजे, call on your friend, या call your friend on Sunday, call on your friend, doctor को बुला, call on the doctor, doctor को बुला, call on the doctor, तो ये मैं 20 phrases आपके सामने प्रस्तुत किया, जो कि घर में आप बोलने में useful है, घर में आप बोलेंगे, डेली बोलते हैं, ये सब sentences आप यूज करते हैं, तो इसको अगर इंग्लिस में बोलेंगे, तो महाल बनेगा, बच्चे सिखेंगे, आप भी सिखेंगे, और खेल-खेल में ये इंग्लिस आप सिख जाएंगे, उमीद है आपको ये पसंद आया होगा, फिर next day मैं दूंगा, आगे, और आप लोगों से request है, कि आप सबसे पहले screenshot अगर लेना चाहते हैं, तो screenshot ले भीजे, बहुत valuable, बहुत useful, बहुत advantages, phrases ये sentences है, आपके spoken English में बहुत मजदगार सावित हो, चिक है, और दोस्तों, मैं आप लोगों से फिर से request करता हूं, कि अगर आपने मेरे YouTube चैनल को subscribe नहीं किया, तो please subscribe करें, share करें, like करें, comment भी करें, बचाता हूं कि मैं spoken English को हर व्यक्ति तक टौंचा सकूं, इसके लिए आपका subscribe करना मेरे चैनल का बहुत जरूरी है, thank you very much